आई.जी.एम.सी से जुड़े आहार सेवा टेंडर का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। हालाँकि बीते दिनों आई.जी.एम.सी प्रशासन द्वारा पूरे मामले को लेकर सफाई दी गई थी, लेकिन अब एक बार फिर युवा कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष यदुपति ठाकुर ने मीडिया के सामने आते हुए पूरे मामले में कई सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने पार्टी मुख्यालय राजीव भवन में आयोजित पत्रकार वार्ता में कहा कि सरकार को दलगत राजनीति से ऊपर उठकर पूरे मामले की जाँच करवानी चाहिए। उन्होंने कहा कि जिस कंपनी को कार्य सौंपा गया है, उसे इंडियन एडवांस इंस्टीट्यूट द्वारा ब्लैकलिस्ट किया गया था। हालाँकि बाद में जब याचिका दायर की गई तो न्यायालय ने आदेश दिए कि कंपनी एडवांस स्टडी और उससे जुड़ी किसी भी ब्रांच में काम नहीं कर सकती है। ऐसे में कंपनी को राहत मिली थी, न कि क्लीन चिट। उन्होंने कहा कि आई.जी.एम.सी ने ई टेंडर में कहा था कि यदि कोई भी फर्म ब्लैकलिस्ट है तो उसे सत्यापित शपथ देना होगा। यदुपति ने कहा कि यदि शपथ दिया था तो किस आधार पर कार्य आवंटित किया गया, यदि नहीं दिया गया तो इतनी बड़ी शर्त को क्यों दरकिनार किया गया। उन्होंने कहा कि बीते दिनों आई.जी.एम.सी ने जो सफाई दी है उसमें तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है। उन्होंने पूछा कि आई.जी.एम.सी प्रशासन द्वारा ही 500 बिस्तरों वाली शर्त क्यों लगाई गई। उन्होंने कहा कि यदि पूरे मामले में सोमवार तक आई.जी.एम.सी प्रशासन जवाब नहीं देता है तो मंगलवार को पूरे प्रदेश में स्वास्थ्य मंत्री और आई.जी.एम.सी का घेराव किया जाएगा। इसके साथ ही यदि सरकार ने भी गंभीरता नहीं दिखाई तो मुख्यमंत्री तक के पुतले फूंके जाएँगे। यदुपति ठाकुर ने कहा कि पूरे मामले को लेकर एक शिकायती पत्र प्रधानमंत्री कार्यालय को भी भेजा गया है। उन्होंने कहा कि युवा कांग्रेस जनता के पैसों का दुरुपयोग नहीं होने देगी। यदि कोई संज्ञान नहीं लिया जाता है तो अदालत का दरवाजा खटखटाया जाएगा।
की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुख्य मुद्दा था, हमने मीडिया के माध्यम से पहले भी इस पूरे मामले को उठाया था कि किस प्रकार आई.जी.एम.सी में जो दो करोड़ उनतालीस लाख, दो करोड़ उनतालीस हज़ार का जो खाना वितरण करने का जो काम था, किस प्रकार से उस काम को जो है सरकार पहले दो करोड़ उनतालीस हज़ार रुपये में कर रही थी, लेकिन उसको जो है गलत तरीके से किसी व्यक्ति विशेष को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उस पूरे काम को जो है पाँच करोड़ रुपए में तब्दील कर दिया जाता है और काम उसी व्यक्ति को दिया जाता है जो व्यक्ति ऑलरेडी जो है ब्लैकलिस्टेड है और उसके ऊपर जो है पहले भी आई.जी.एम.सी प्रशासन में जो है ईपीएफ का जो कर्मचारियों का जो आउटसोर्स के कर्मचारी थे, उनका ईपीएफ का जो पैसा था उसको हड़पने का पहले भी उनके ऊपर आरोप लग चुके हैं। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद आई.जी.एम.सी प्रशासन जो है इन सारी कंपनियों के ऊपर जो है जो जांच करने की बात है वो बिल्कुल झूठी बात है, क्योंकि इनके ऊपर जो है कोई जांच नहीं हो पा रही है। प्रदेश की जनता जो है सच जानना चाह रही है और जो सरकार का जो धन का दुरुपयोग हो रहा है उसको लेकर जो है हिमाचल युवा कांग्रेस जो है चुप बैठने वाली नहीं है, क्योंकि ये जो ठेकेदार है खुद को जो है माननीय मुख्यमंत्री का बहुत करीबी बताता है। जो स्वास्थ्य विभाग के भी कई कर्मचारी हैं उन्होंने भी नाम ना बताने की शर्त पे हमें कई तथ्य जो है हमारे समक्ष रखे हैं। अगर हमने इन्हीं तथ्यों के आधार पर जो आज की प्रेस वार्ता की है और हम आई.जी.एम.सी प्रशासन को और प्रदेश सरकार को जो है सोमवार तक का अल्टीमेटम देते हैं। अगर सोमवार तक जो है प्रदेश सरकार या आई.जी.एम.सी प्रशासन जो है इस पूरे प्रकरण को लेकर जो है अपना रुख स्पष्ट नहीं करती है सीधे तौर पर, तो हम आई.जी.एम.सी प्रशासन का और स्वास्थ्य मंत्री का घेराव करेंगे और सामूहिक तौर पर जो है पूरे हिमाचल प्रदेश में सरकारी धन के दुरुपयोग को लेकर, जनता के पैसों का दुरुपयोग को लेकर माननीय मुख्यमंत्री का पूरा जो हिमाचल प्रदेश है उसमें हर ब्लॉक स्तर पर जो है हम जयराम ठाकुर जी का पुतला जलाएंगे।
कंपनी का नाम बताएं और किसने ब्लैकलिस्ट किया है कंपनी को और क्यों किया है?
देखिए, ये कागज जो है पब्लिक डोमेन पे भी है और ये हमने आरटीआई के माध्यम से भी ये कागज निकाले हैं। इसमें आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि New Vision Commercial and Escort Service Ashirwad Sadan Maili Shimla has been blacklisted by the institute. और इसी कंपनी को जो है इंडियन एडवांस स्टडी से ब्लैक लिस्टेड किया गया था। और जब ये black listed company high court में गई तो हाई कोर्ट ने इनको जो है कोई क्लीन चिट नहीं दी। हाई कोर्ट ने सिर्फ इतना इनको दो लाइन में लिख के दिया कि आप जो है इंडियन इंस्टीट्यूट एडवांस स्टडी या उनकी जो दूसरी संस्था है उनमें आप काम नहीं कर सकते और बाकी जगह पे जो है आप काम कर सकते हैं। लेकिन आई.जी.एम.सी प्रशासन जो है मीडिया के सामने ये कहता है कि हमने मरीजों को और बेहतर स्वास्थ्य प्रणाली और खान खाद्य जो पदार्थ हैं उनके वितरण के करने के लिए जो है हमने गुणवत्ता के आधार पर जो है इतना जो प्राइस हाई किया, दो करोड़ से जो है पाँच करोड़ किया, ताकि जो है लोगों को जो है अच्छा खाना मिले। तो आप देख सकते हैं कि जो एक ब्लैक लिस्टेड कंपनी है, क्या इसका क्या सबूत है या इसका क्या प्रमाण है कि कल को ये कंपनी जो है लोगों को अच्छा खाना वितर वितरित करेगी? क्योंकि जो ऑलरेडी ब्लैक लिस्टेड कंपनी है, चाहे आधार कुछ भी रहा हो, लेकिन जो ब्लैक लिस्टेड है, जो डिफॉल्टर कंपनी है, उसको जो है काम ना देकर किसी और कंपनी को दिया जाता। हम जो है किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं है, हम इस पूरे सिस्टम के खिलाफ हैं जिसमें जो है सरकार का और जनता के पैसे का दुरुपयोग किया जा रहा है।
पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।